नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Neelam food Masti में। दोस्तों कैसे हैं आप? I hope आप सब अच्छे होंगे और हम भी बहुत अच्छे हैं। दोस्तों आज हम बनाएंगे अरबी के पत्तों की सब्जी। तो आज हम अरबी के पत्तों की सब्जी बहुत ही स्पेशल तरह से बनाने वाले हैं, जो गले में चिड़चिड़ाहट होती है वो भी बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो यहाँ पर हमने अरबी के पत्ते ले लिए हैं और इनको हमने पहले से ही धुलकर रख लिया है। और जो ऊपर का जो हिस्सा होता है डंठल, उसे हमें निकाल देना है। तो सारे पत्तों में हमें इस डंठल को निकाल देना है, क्योंकि जो टाइट डंठल होते हैं वो खाने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। जितना भी टाइट पार्ट हो पत्तों में उसको हम निकाल देंगे। फ्रेंड्स आज जो हम बनाने वाले हैं अरबी के पत्ते कमाल के बनने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, बहुत ही कमाल की रेसिपी बनने वाली है। तो देखिए डंठल का जो हिस्सा था वो हमने काट दिया है, जो टाइट हिस्सा था वो हमने काट लिया है और एक हाथ में कुछ पत्तों को इकट्ठा हमने कर लिया है। तो अब हम इन पत्तों को काटेंगे। तो चलिए इन पत्तों को हम काट लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक बर्तन ले लिया है और महीन महीन हमें काट लेना है। ध्यान इतना रखिएगा, जो हमने बताया है उस, उस तरीकों तरीके को ज़रूर अपनाइएगा। जो सख्त वाला पार्ट होता है पत्तों में वो ज़रूर निकाल दीजिएगा, नहीं तो आपकी जो पत्ते की सब्जी है वो अच्छी नहीं बनेगी। तो देखिए हमने पत्तों को काट लिया है, एकदम मुलायम पत्ते ही लेने हैं। तो देखिए हमने पत्ते काट लिए हैं और इसी तरह से हम सारे पत्तों को काट कर रख लेंगे। तो चलिए दोस्तों सारे पत्तों को हम काट लेते हैं और फिर हम आपको दिखाते हैं। तो चलिए सारे पत्तों को हमने काट लिया है, ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से हमने काटा है, एकदम महीन महीन। अब हमें क्या करना है, एक चम्मच हमें हल्दी लेना है, हल्दी पाउडर लेना है और इसमें डाल देना है। डालकर अच्छी तरीके से इसे हमें उलट पलट देना है, जिससे कि जो हल्दी है वो पत्तों में सभी जगह हो जाए। तो देखिए हम इसी तरह से उलट पलट देंगे और इसे हमें 10 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देना है। समय का ज़रूर ध्यान रखिएगा दोस्तों।
और 10 मिनट के लिए हमने रेस्ट पर छोड़ दिया है। अब हम लेंगे एक मिक्सी जार। हमें लेना है एक कटा हुआ प्याज। तो देखिए हमने प्याज डाल दिया है और सात आठ हमें लेनी है लहसुन की कलियाँ। तो लहसुन की कलियाँ भी डाल देंगे और इसमें डालेंगे सात आठ हरी मिर्च और इसका हमें बना लेना है पेस्ट। बिल्कुल महीन पेस्ट हमें नहीं बनाना है। तो ये देखिए हमने पेस्ट भी बनाकर तैयार कर लिया है। थोड़ा सा हमने दरदरा ही पेस्ट को रखा है। तो देखिए पेस्ट हमारा बनकर तैयार हो गया है और इसको हम साइड में रख देंगे। अब हम अपने पत्ते देख लेते हैं। तो ये देखिए 10 मिनट हो चुका है, पत्ते में एकदम हल्का सा मॉइस्चर आ चुका है और थोड़ी सी हल्दी की महक भी आने लगी है। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर और स्वाद के अनुसार डालेंगे नमक और आधा चम्मच भरकर लाल मिर्ची पाउडर, क्योंकि हरी मिर्च का भी हम इस्तेमाल कर रहे हैं। और एक कटोरी हम इसमें डाल देंगे बेसन। तो देखिए इतनी सारी चीज़ें हमने डाल दी हैं। अब हमें क्या करना है वो भी हम आपको ज़रूर बताएंगे। एक एक स्टेप को अच्छे से समझिएगा दोस्तों और अच्छे से देखिएगा। तो चलिए इसको हम हल्का हल्का पानी डालकर सारी चीज़ों को एकदम डो फॉर्म में लाएंगे। तो हल्का हल्का ही पानी डालिएगा, एकदम पानी मत डालिएगा, नहीं तो आपके जो पत्ते हैं बिल्कुल गीले हो जाएंगे। तो हमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए इसका एक डो तैयार कर लेना है। फ्रेंड्स, जो आज की जो पत्तों की रेसिपी है बहुत ही कमाल की बनने वाली है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन होती है उसको भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। और जो हमारे नए दोस्त हैं वो भी हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा, जिससे कि हमें बहुत अच्छा लगता है और हाँ हम भी बहुत ही मोटिवेट हो जाते हैं, इसलिए आप हमें कमेंट ज़रूर करिएगा। तो देखिए डो भी हमारा अच्छी तरीके से तैयार हो गया है। तो आपको दिखाते हैं किस तरह का हमने तैयार किया है। तो ये देखिए एकदम मुट्ठी हमारी बन रही है। तो इसी तरह से हमें डो को तैयार करना है। तो चलिए आगे के प्रोसेस के लिए अब हमें क्या करना है, थोड़ा सा हमें डो लेना है। अच्छे से हाथों से बेलते हुए इसे एक लंबे साइज में हमें बना लेना है। तो दोनों हाथों से, हल्के हाथों से हमें इसे लंबे साइज में बनाना है। ये देखिए बहुत ही आसान है बनाना। ये देखिए इसी तरह से हमें सारे पीसेस तैयार कर लेने हैं। तो चलिए सारे बना लेते हैं। तो ये देखिए सारे हमने बना के तैयार कर लिए हैं।
अब बारी है इसे बनाने की, वो हम आपको ज़रूर बताएंगे। चलते हैं गैस की ओर। तो गैस को हमने जला लिया है, कढ़ाई को हमने गैस पर रख लिया है। अब इसमें डालेंगे लगभग दो ग्लास पानी। तो यहाँ पर हम जग का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो हमने लगभग दो बड़े ग्लास पानी इसमें डाल दिया है और ऊपर से रखेंगे जाली वाला बर्तन। तो देखिए जाली वाला बर्तन ही लेना है, अगर आपके पास नहीं है तो आप कटोरी और कटोरी रखकर ऊपर से एक थाली रख सकते हैं, उसमें भी इसे स्टीम कर सकते हैं। तो जितने हमने बनाकर रखे थे पीसेस, इस सारे इसी में हम रख देंगे और गैस की फ्लेम हमें मीडियम ही रखनी है और लगभग इसे स्टीम होने में हमें 10 से 15 मिनट लग जाएगा। और मीडियम गैस पर हमें इसे हल्के हल्के 10 से 15 से 20 मिनट लगभग इसे स्टीम होने में लगेगा। तो चलिए इसको ढक देते हैं और स्टीम होने के बाद आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए लगभग 20 मिनट हो चुका है और हमारे जो पीसेस हैं अच्छी तरीके से बॉईल हो चुके हैं, स्टीम हो चुके हैं। अब हमें क्या करना है, इसको निकाल लेना है और ठंडा कर लेना है। तो देखिए जो हमने अरबी के पत्तों की जो पीसेस बनाए हैं ठंडे हो चुके हैं और इन्हें हमें छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेना है। तो चलिए कट करके आपको दिखाते हैं। और दोस्तों अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, जिससे कि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। तो देखिए सारे काट कर हम रख लेंगे, फिर हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए सारे हमने पीसेस कट करके रख लिए हैं, एकदम बढ़िया बनकर तैयार हुआ है हमारा अरबी का पत्ते की सब्जी। ये देखिए अब हम क्या करेंगे, चलेंगे गैस की ओर। तो कढ़ाई को गैस पर रख लिया है, दो बड़ा चम्मच हमने सरसों का तेल डाला है, आ, एक चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर और एक चम्मच इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर। और इनको भुनने के बाद जो हमने प्याज और लहसुन का पेस्ट बना के रखे थे, प्याज लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट बना के रखे थे, वो भी इसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से हमें चलाते हुए भूनना है। दोस्तों ध्यान इतना रखना है कि मसाला कच्चा बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, मसाला अच्छी तरीके से भुन जाना चाहिए। तो इसे हमें लो गैस पर धीरे धीरे मसाले को भूनना है और इसमें हम डाल देंगे नमक। तो स्वाद के अनुसार हमें इसमें नमक डाल देना है, क्योंकि नमक हमने पहले से भी डाला था तो नमक का ज़रूर ध्यान रखिएगा, कम ज़्यादा आप जैसा खाते हो। तो देखिए मसाला भी अच्छी तरीके से हमारा भुन चुका है और तेल भी छोड़ दिया है मसालों ने। अब हम क्या करेंगे, जो हमने पत्ते बना कर रखे हैं वो इसमें हम डाल देंगे। तो चलिए इसमें डाल देते हैं और अच्छी तरीके से हमें इन्हें भून लेना है। तो भूनने का भी प्रोसेस आपको अच्छी तरीके से करना है। तो चलिए इसको भून लेते हैं, फिर हम आपको दिखाते हैं। और धीरे-धीरे लो गैस पर ही इसे भून लेना है। और अब हम गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और लो करने के बाद इसे हमें एक से दो मिनट ढककर भी पकाना है और इसे ढक देंगे और दो मिनट के बाद चेक करेंगे। तो देखिए दो मिनट हो चुके हैं और जो हमारे पत्ते हैं अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं और हल्की हल्की सी खुशबू भी आने लगी है अच्छी सी। तो ये देखिए हमारे अरबी के पत्ते बनकर तैयार हैं। तो चलिए अब इनको हम एक प्लेट में निकालते हैं। लेकिन दोस्तों अभी कहीं जाइएगा नहीं, क्योंकि अभी हम दूसरे तरह की भी सब्जी आपको बनाकर दिखाएंगे। अभी पूरा वीडियो नहीं हुआ है, इसलिए आप कहीं भी मत जाइएगा, क्योंकि अभी एक और भी सब्जी बनाने वाले हैं। तो हमने प्लेट में निकाल लिए हैं और सात से आठ पीसेस हमने कढ़ाई में ही छोड़ दिए हैं। अब हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे एक गिलास पानी। एक गिलास पानी डालकर इसे हमें लगभग पाँच मिनट तक पका लेना है। तो चलिए इसे ढक देंगे और पाँच मिनट तक इसे हम पका लेंगे, फिर हम आपको दिखाएंगे। सच मानिएगा ये भी सब्जी कमाल की बनने वाली है। तो ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं और सब्जी बनकर हमारी तैयार है। तो चलिए इसको सर्व करते हैं, फिर हम आपको दिखाते हैं दोस्तों। तो चलिए सर्व करते हैं। ये देखिए हमारी सब्जी बनकर तैयार है, एकदम लाजवाब, एकदम टेस्टी, मज़ेदार। आप इसे चावल के साथ खा सकते हैं और रोटी के साथ भी खा सकते हैं। और जो हमने सूखे अरबी के पत्तों की सब्जी बनाई है उसे आप चटनी के साथ भी खा सकते हैं। ये देखिए इसे आप चटनी के साथ भी खा सकते हैं या रोटी के भी साथ खा सकते हैं। हमने आज दो तरह की आपको सब्जी बनाना सिखाया है। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा, जिससे कि हमको भी पता चले आप हमारा वीडियो अच्छी तरीके से देखते हैं और हमारे वीडियो को पसंद करते हैं, तो लाइक तो बनता ही है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों नमस्ते।